Hello everyone and welcome to Achieve IAS. My name is Akash Vijayan और आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे single window clearance for coal system के बारे में। कल क्या हुआ, कल जो हमारे यूनियन होम मिनिस्टर हैं मिस्टर अमित शाह जी, उन्होंने एक सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम का उद्घाटन किया। अब जिसके ज़रिए क्या होगा कि जितने भी हमें कॉल से रिलेटेड जो क्लियरेंस चाहिए होते थे, 19 हमें ओवरऑल क्लियरेंस चाहिए होते थे आज तक, ठीक है, तो उसके लिए क्या होता था कि अलग अलग डिपार्टमेंट्स में अलग अलग जाकर अलग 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 जगह जाकर जो है परमिशन और क्लियरेंस की ज़रूरत पड़ती थी। तो अभी सिंगल विंडो के ज़रिए क्या होगा कि जितनी भी हमें क्लियरेंस चाहिए होती थी अब वो सारी क्लियरेंस हमें एक जगह पर मिल जाएगी। तो बेसिकली आपका जो काम किया गया है वो काम आपका इस वजह से किया गया है ताकि इस प्रोसेस में जो है थोड़ी स्पीड आ सके, थोड़ा क्विकली जो ये प्रोसेस है इसको पूरा कंप्लीट किया जा सके, ठीक है। तो वही हम जानेंगे कि क्या है ये सिंगल विंडो क्लियरेंस और क्या होंगे, क्या ये किस तरीके से जो है ये हमें हेल्प करेगा, ठीक है। और मैं अपना आपको व्यू बताऊंगा कि ये सही मेरे को लगा या नहीं लगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप देख लीजिए, देख लीजिए आप सबसे पहले इसमें मतलब ये देख लीजिए आपकी काफ़ी न्यूज़ कवरेज इसको मिला। कल की ये न्यूज़ है, आ, कल पीआईबी की वेबसाइट पे सबसे पहले जो है इसको अपडेट किया गया था। Single window clearance system for coal mines launched, Shah touts economic potential, ठीक है। जो मैंने आपको बताया कि यूनियन होम मिनिस्टर जो हमारे हैं मिस्टर अमित शाह जी, उन्होंने इसको इनॉग्रेट किया, उन्होंने जो है सिस्टम को स्टार्ट किया, ठीक है। तो आगे देखते हैं। The Union government on Monday January 1 announced a new online single window clearance portal for the coal sector to speed up operationalization of coal mines. तो अब ये आपका जो सिस्टम है ये अनाउंस आपका मंडे को जनवरी 11 को कर दिया गया था, ठीक है। तो इसमें क्या है, सिंगल विंडो क्लियरेंस कर दिया ताकि जितना भी प्रोसेस आपका रहता है, ठीक है, ऑपरेशनलाइजेशन जो कोल माइंस का रहता है उसमें जो प्रोसेस है पूरा उसको जो है स्पीड अप करा जा सके, उसमें थोड़े थोड़ी ये जो है जल्दी लाया जा सके। क्योंकि अगर पहले आपको पता है कि जितनी भी क्लियरेंस हमें चाहिए होती थी, जैसे कि मैंने आपको बताया, उसके लिए हमें अलग अलग जगह पर जाकर अप्रोच करना पड़ता था, अलग अलग जगह जाकर हमें एप्लीकेशंस फाइल करनी पड़ती थी। तो कहीं ना कहीं जो है इसमें काफ़ी टाइम कंज्यूम हो जाता था, काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग हो जाता था और टाइम बाउंड मैनर में कुछ भी कंप्लीट नहीं हो पाता था, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इसी प्रोसेस को जो है फास्ट ट्रैक करने के लिए ये स्टेप उठाया गया है। The announcement was made alongside the signing ceremony of first tranche of coal blocks to be auction for commercial use, ठीक है। और साथ में साथ जो आपकी आने वाली जो कमर्शियल यूज़ के लिए जो आपकी कोल ब्लॉक्स की ऑक्शन की जाएगी, ठीक है, उसकी उसका जो फर्स्ट ट्रांचे है, ठीक है, उसकी भी साइनिंग जो है, उसकी जो साइनिंग सेरेमनी है उसको भी अनाउंस किया गया। और आज की अगर हम The Hindu की बात करें तो The Hindu में आज की आपकी न्यूज़ भी थी कि जो कोल ब्लॉक्स की जो ऑक्शन है वो आ, जल्द ही जो है ऑर्गेनाइज करवाई जाएगी, ठीक है। ये हमारे जो कोल मिनिस्टर हैं उनका ये स्टेटमेंट था।
तो what is a single window clearance portal? तो आखिर ये है क्या ये सिंगल विंडो क्लियरेंस पोर्टल जिसके बारे में हम इतनी बात कर रहे हैं, आखिर ये है क्या? ठीक है, a single window clearance portal is aimed at allowing successful bidders for coal blocks to, to be able to obtain all required clearances including environmental, environmental and forest clearances from a single portal with progress monitoring instead of having to go to multiple authorities. तो वही बात यहाँ पर इन्होंने दोहराई है जो मैंने आपको बताया कि जितनी भी परमिशंस, जितनी भी क्लियरेंसेस हमें चाहिए होती थी उनको ऑब्टेन करने के लिए पहले हमें अलग-अलग अथॉरिटीज़, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के पास जाना पड़ता था, अलग-अलग ऑफिशियल्स को अप्रोच करना पड़ता था। लेकिन अब इस सिस्टम के ज़रिए क्या होगा कि जितनी भी क्लियरेंसेस हमें चाहिए होती थी, चाहे वो एनवायरमेंटल हो, चाहे वो आपकी फॉरेस्ट क्लियरेंस हो या फिर किसी भी और तरीके की क्लियरेंस हो, वो जो है हमें एक सिंगल विंडो पर, एक सिंगल प्लेटफॉर्म पर जो है ईजिली अब मिल जाएगी। इसकी वजह से जो आपका टाइम है वो बचेगा और काफ़ी फास्ट ट्रैक आपका ये पूरा प्रोसेस हो जाएगा। The portal should also suc-, uh, allow successful bidders to operationalize coal mines more quickly. और इससे क्या होगा कि जितने भी आपके सक्सेसफुल बिडर्स होंगे उनको अपनी कोल माइंस को ऑपरेशनल करने में, मतलब आप कह सकते हैं, अ, स्टार्ट करने में बेसिकली, ठीक है, काफ़ी जल्दी, अ, जो है ये सारा काम हो जाएगा, ठीक है, उनके लिए काफ़ी जो है बेनिफिशियल ये रहेगा। Presently about 19 major approvals or clearances are required before starting the coal mines in the country. ठीक है, 19 मेजर अप्रूवल्स की ज़रूरत हमें पड़ती थी अगर हमें अपने देश में कोई कोल माइन स्टार्ट करनी होती थी तो, ठीक है, अगर हमें अपने देश में कोई कोल माइन स्टार्ट करनी होती थी तो हमें 19 मेजर अप्रूवल्स की ज़रूरत पड़ती थी और 19 मेजर अप्रूवल्स हमें एक जगह तो मिलेंगे नहीं, ठीक है, तो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हर चीज़ के रहते हैं, तो 19 मेजर अप्रूवल्स, अ, चाहे, अ, पाने के लिए, क्लियरेंस पाने के लिए जो है हमें अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के पास जाना पड़ता था। तो इसकी वजह से जो था काफ़ी टाइम जो है कंज्यूम होता था बेसिकली। तो फिर से वही बात आपकी घूम फिर कर आ जाती है। तो अब जो है एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म पर जो है आपका सब कुछ अब कर दिया गया है और पहले ऐसा नहीं था, तो इसकी वजह से जो है काफ़ी ज़्यादा, अ, डिले जो है हमें देखने को मिलता था, ठीक है। और ये जो आपका स्टेटमेंट है ये पूरा, ये हमारे जो कोल मिनिस्टर है प्रहलाद जोशी, उन्हीं का ये पूरा स्टेटमेंट आया है, तो उन्होंने जो है काफ़ी इस स्टेप की सराहना की है। और फेज मैनर में जो है इस पोर्टल को ऑपरेशनलाइज किया जाएगा, ठीक है, फेज मैनर में मतलब धीरे धीरे जो है इसको पैन इंडिया कर दिया जाएगा धीरे धीरे। तो how will this help, अब ये हेल्प कैसे करेगा? Industry sources said that the sector has long sought a single window clearance system to help with quicker operationalization. Quicker operationalization, ये वर्ड्स आप ज़रूर याद रखना, ठीक है, एग्जाम में अगर आपके आ जाता है तो ये जो वर्ड्स आपके गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ के द्वारा इस्तेमाल किए गए हैं, इनको आप डेफिनेटली अपने एग्जाम में लिख सकते हैं। As obtaining the requisite clearance was taking over two three years for successful bidders in many cases. तो पहले क्या होता था, पहले जो वही बात है कि जो टाइम कंज्यूमिंग ही था ये, तो टाइम कंज्यूमिंग भी ऐसा नहीं था कि थोड़ा बहुत टाइम लगता था कि पाँच छः महीने का टाइम लग गया, ऐसा नहीं था, दो तीन साल तक का समय जो है इसमें लग जाता था। मतलब अपनी माइन को ऑपरेशनलाइज करने में जो है आपका सिर्फ वो परमिशंस पाने में आपका दो तीन साल का समय लग जाता था। तो काफ़ी जो है एक यूज़फुल, एक काफ़ी वैल्यूएबल जो समय है वो वेस्ट होता था इसमें। तो कहीं ना कहीं इसको ख़त्म करने के लिए, इसको रिड्यूस करने के लिए जो है इसको अब अनाउंस किया गया है। It is definitely a good news, a good move as, as coal blocks which were auctioned off in earlier tranches used to take more than two three year period to get operationalized. तो एक एक्सपर्ट का ऐसा कहना है कि अगर पहले की तरह अगर हम चलें तो पहले क्या होता था कि दो तीन साल का समय लग जाता था, जो कि मैंने आपको अभी बात बताया अभी जस्ट करंट, अभी जस्ट एक मिनट पहले, ठीक है। तो अब क्या होगा कि काफ़ी अच्छा ये गुड मूव है और तो अब इससे क्या होगा कि कॉल ब्लॉक्स जो हैं वो ज़्यादा जल्दी जो है आपके ऑपरेशनलाइज हो जाएंगे। The expert added that some coal blocks auctioned as far back as 2015 has still not been operationalized. उन्होंने ये भी कहा कि ऐसे कुछ केसेस भी हैं जहाँ पर जो आपकी ऑक्शन है वो आपकी 2015 में ही जो है ख़त्म हो गई थी, लेकिन ऑपरेशनलाइज होने में जितनी भी आपकी माइंस थी उनको ऑपरेशनलाइज होने में जो है अभी तक सक्सेस सक्सेस नहीं मिल पाई है, अभी तक जो है वो ऑपरेशनलाइज नहीं हो पाए हैं। क्यों? क्योंकि जितने भी रिक्वायर्ड क्लियरेंसेस हैं उनको पाने में जो है लगातार डिले हमें देखने को मिल रहा है। The expert noted that Pravesh, uh, Parivesh mechanism for forest and environment related clearances would likely to be merged into single window clearance mechanism, which is expected to help with the operationalization of the coal blocks that are set to be auctioned in the upcoming auction. तो उन्होंने यही कहा कि जितने भी एनवायरनमेंट और फॉरेस्ट से रिलेटेड जो क्लियरेंसेस हैं वो आपके सिंगल विंडो क्लियरेंस मैकेनिज्म जो आपका उसमें मर्ज कर दिए जाएंगे। तो इससे क्या होगा कि जो कोल ब्लॉक्स है उसकी ऑपरेशनलाइजेशन, बार बार ये आपका वर्ड जो है ऑपरेशनलाइजेशन ये काफ़ी इस्तेमाल इसमें हुआ है, तो आपके लिए ये वर्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप इसको जो है अपने एग्जाम में जब आप आंसर लिखें तो उसको डेफिनेटली यूज़ करें, ठीक है। तो अपकमिंग ऑप्शंस में जो है हमें काफ़ी बेनिफिट इसका होगा, ऐसा एक्सपर्ट का कहना है। तो the economic times का ये आप एक न्यूज़ रिपोर्ट है जिसमें बताया गया कि Coal India 54 mining projects facing delays, मतलब कोल इंडिया के 54 माइनिंग प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो अभी तक डीले की वजह से स्टार्ट नहीं हो पाए हैं। मतलब जो क्लियरेंस चाहिए होती है उसमें इतना टाइम अभी तक लग चुका है कि कोल इंडिया जैसी कंपनी जो है आपकी, ठीक है, उसके 54 प्रोजेक्ट्स जो हैं वो अभी डीले का सामना कर रहे हैं, वो अभी तक ऑपरेशनलाइज जो है नहीं हो पाए हैं।
ठीक है। तो मेरा ये मानना है कि ठीक है, आपने ऐसा सिंगल विंडो आप लेकर आए तो काफ़ी फास्ट ट्रैक इससे हो जाएगा, ठीक है। एनर्जी जो प्रोड्यूस हम करते थे उससे कहीं ना कहीं जो है हमें अब क्विकली हम देखने को मिलेगा। लेकिन अगर हमारा टारगेट ये है कि हमें अब ज़ीरो कार्बन एमिशन धीरे धीरे अपने करने हैं, ठीक है, मतलब हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ बढ़ना है, तो कहीं ना कहीं आपने ये किया अच्छी बात है, ठीक है, थोड़े समय के लिए काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन लॉन्ग टर्म में तो कहीं ना कहीं इसका आ, शायद गलत इफेक्ट हमें देखने को मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि सबको पता है कि कोल से कितना ज़्यादा कार्बन एमिशन होता है, ठीक है। तो ये आपने किया अच्छी बात है, तो इसके साथ साथ आप लोगों को मतलब गवर्नमेंट को कुछ ऐसा भी करना चाहिए था कि कोई सस्टेनेबल सोर्स ऑफ एनर्जी को भी वो प्रमोट करें, ठीक है। मतलब सिर्फ इन्हीं चीज़ों पर, सिर्फ कन्वेंशनल सोर्सेज पर ध्यान नहीं देना, कुछ नई नई चीज़ें, नई नई इनोवेशन, नए नए सोर्सेज पे भी जो है सरकार को बराबर ध्यान देना चाहिए, ऐसा मेरा पर्सनल पर्सनली मेरा विचार है, ठीक है। तो हम उम्मीद करेंगे कि गवर्नमेंट उसकी तरफ भी बराबर ध्यान दे, जिस जिस तरह का ध्यान इस तरफ दिया गया है इसी तरह का ध्यान जो है उस तरफ भी दिया जाए, sustainable development, sustainable source of energy की तरफ भी दिया जाए, ठीक है। हम बेस्ट की उम्मीद लगातार करते रहेंगे। तो आई होप आपको समझ में आया होगा, कोई प्रॉब्लम आपको हुई नहीं होगी इसको जानने में, और जो आ, मेरा विचार है वो आप समझ पाए होंगे, ठीक है। आप अपने विचार जो है कमेंट बॉक्स में डेफिनेटली लिख सकते हैं अगर आप लिखना चाहें तो, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए thank you so much. Subscribe Achieve IAS and join us on Telegram. Telegram का लिंक जो है वो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। Thank you so much.